हेलो एवरीवन वेलकम टू क्लास नमबर थर्टी अप दो चेप्टर डिजिटल लॉजिक तो आज हम प्रैक्टिस करेंगे और एक तरह के टॉपिक आज का हमारा टॉपिक है करनप मैफ एक्जाम्पल्स तो लाश्ट क्लास में हमने करनप मैफ यूज करके कि sum of product वाले boolean expression को कैसे minimize कर सकते हैं वो हमने लाश्ट क्लास में प्रैक्टिस किया था आज के क्लास में हम प्रैक्टिस करेंगे कि product of sum वाले boolean expression को कैसे minimize कर सकते हैं by using k-map और karn of map तो first question क्या है minimize the given boolean expression using k-map यहाँ पे एक boolean expression हमें provide किया गया है इसको में क्या करना है minimize करना है k-map यूज करके तो यह किस form में है यहाँ पे अगर इस तरह का कोई symbol होता तो यहाँ से हमें पता चलता यह किस form में है sum of product वाले boolean expression के form में है बड़ अगर इस तरह का symbol है यहाँ से हमें पता चलेगा कि यह किस form में है product of sum वाले boolean expression के form में है तो इस तरह के boolean expression को हम कैसे minimize कर सकते हैं k-map यूज करके तो कितना variable है तीन variable है तो तीन variable के लिए हम कैसे लेते है k-map नीचे रहेगा एक variable उपर रहेगा दो variable possible number of inputs 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0 ओके इस आर पॉसिबल number of inputs ओके जहां जहां पर जैसे कि sum of product में जितने भी mean terms होते हैं सारे mean terms का value हम क्या लेते हैं वैसे ही product of sum में सारे max terms या फिर सारे sum terms का value हम क्या लेंगे 0 ओके, so 0, first 0, 0 means उसका binary value क्या है, 0, 0, 0 यहाँ पर हम लिखेंगे 0, then 3, 3 का binary value, 0, 1, 1, 0, 1, 1, यहाँ लिखेंगे 0 then 6, 6 का binary value, 1, 1, 0, 1, 1, 0, यहाँ पर आएगा 0, then 7, 1, 1, 1, 0 तो यहाँ पर हमारा यह है एक group, यह side में एक है, यह side में एक है, इनको बना सकते हैं एक group हो गया दो group, यह फिर यह दोनों को एक group के हिसाब से लिए हमने, पर दो अलग-अलग side में हैं तो उनको अलग-अलग group के हिसाब से भी हम represent कर सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह हो गया एक group और ये दोनों एक group में consider किये जा सकते हैं और जबकि उनके पास और कोई sale नहीं है zero वाला तो वो individually अपना एक group बना सकते हैं मतलब इनको और इनको लेके हमने बनाया एक group तो हमारा result क्या आएगा पहले देखते हैं इस group को इस group से हमें क्या मिलेगा ऐसा कौन सा variable है इस variable का value change नहीं हो रहा a का value change हो रहा है इसके लिए okay change नहीं हो रहा तो b और c का value change नहीं हो रहा है यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है क्या चीज़ ध्यान देना है कि हम यहाँ पे क्या कर रहे है sum of product वाले boolean expression को minimize कर रहे है या फिर product of sum वाले boolean expression को minimize कर रहे है product of sum वाले boolean expression को minimize कर रहे है तो product of sum वाले boolean expression में हम क्या करते है max terms के form में हमारे terms को represent करते है तो max term में क्या होता है variable का normal value क्या होता है 0 और complemented form में उसका value होता है 1 तो यहाँ पे value क्या है? 1, 1, मतलब complemented form में है, कौन? B dash और C dash, okay, this is first term, then second group यह, तो यहाँ पे 0 का value, sorry, A का value, change नहीं हुआ, B का value चाहिए नहीं हुआ, C का value चाहिए नहीं हुआ, 3 का value 0 है, मतलब यह normal form में है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, A और B और C, okay, then next group, यहाँ पे A क value क्या है? 1, means A dash, B और C का value change नहीं हो रहा, क्योंकि A की term है यहाँ पे, और B dash और C, okay, तो यह चीज़ आप ध्यान देना हमेशा, कि अगर आप sum of product वाले boolean expression को minimize कर रहे हो, तो मापे 1 को, 1 वाले जितने sale हैं, उनको लेकि grouping करना है, और अगर आप product of sum वाले boolean expression को minimize कर रहे हो, वाहाँ पे 0 वाले sale को लेकि grouping करना है, उसके साथ साथ यहाँ पे आपको क्या करना है, sum of product वाले boolean expression को minimize कर रहे हो, वाहाँ पे आपको mean terms के form में, मतलब product terms के form में सारे terms को represent करने है, सारे group को represent करने है और अगर आप product of sum वाले boolean expression को minimize कर रहे हो वहाँ पे, आपको किस form में represent करने है सारे groups को, सारे terms को, sum terms में या फिर match terms की form में represent करने है तो यह हो गया हमारा minimization form of the boolean expression किस boolean expression का? और जो हमारा product of sum वाला boolean expression हमें question में provide किया गया था उसका minimization form है यह ओके तो उसी तरह से आपको provide किया गया है यहां पे आपको question जिस question का यह फिर जिस particular product of some वाले boolean expression को आपको क्या करना है minimize करना है by using game map जिस तरीके से अभी हमने practice किया ओके तो अभी हम practice करेंगे और एक boolean expression को कैसे minimize कर सकते हैं कि हम abuse करके किस तरह की boolean expression को product of some वाले boolean expression को जहां पे कितना variable हम use कर रहे है चार वेरियाबल उसकर रहे है तो यहां से लेके यहां तक यह हमारा क्या है boolean expression है जो कि किस form में है product of some की form में है तो चार variable के लिए हम k-map कैसे बनाते हैं? मीचे रहता है दो variable a, b, उपर रहता है दो variable c, d. Okay, possible number of inputs 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0, c, d के लिए 0, 0, 0, 1, 1, 1, 0. Okay, this is all the possible number of inputs. तो यह जो हमारा boolean expression है, यह किस form में है? Product of sum के form में हैं. तो product of sum के form में हम 0 वाले cell को grouping करते हैं या फिर one वाले cell को grouping करते हैं, zero वाले cell को grouping करते हैं. तो यहां के जितने भी terms हैं, सारे terms का value हम 0 put करेंगे. तो first term क्या है? a, b, c, d. मतलब a, b, means 1, b, means 1, c, means 0, d, means 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0. यहां पे आगया 0. Okay, then a, b, dash, c, d. a, means 0, b, dash, means 1, c, means 0, d, means 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. यहापे आएगा 0, then A, B, C dash, D dash, A means 0, B means 0, C dash, 1, D dash, 1, 0011, 0011, यहापे आएगा 0, then A dash, B, C, D dash, A dash means 1, B means 0, C means 0, D dash, 1, 1, 0, 0, 1, 001, यहापे आएगा 0, then A, B, C dash, D, A means 0, B means 0, C dash means 1, D means 0, 0010, 0010, यहापे आएगा 0, okay, तो सारा terms खतम, जितना terms थे, सारे terms के जगा पे हमने put किया 0, वाँकी जितना जगा blank रहा, वहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वहाँ पे हम लिखेंगे 1, ओके, तो अभी grouping हम किसको लेके करेंगे, 0 वाले cell को, तो यहाँ पे 2, 0, 1, 7, इनको group कर सकते हैं, यह 2, 0, 1, 7, इनको group कर सकते हैं, उसके बाद, यह 2, 0, single, single है, तो इनको भी grouping कर सकते हैं, एक साथ, ये दोनों एक ही group में रहेंगे, तो तिन group होगे, तो यहाँ पर first group जो है, first group में क्या term समय मिलेगा, first value जो है a का change हो रहा है, b का value change नहीं हो रहा, मतलब b dash, 1 है 1 मतलब B dash product of sum में normal value 0 के फ़र्म में होता है complemented value 1 के फ़र्म में होता है और यहां पे C और T का value change नहीं हो रहा और C और T B dash और C और T B dash और C और T second group this is the second group second group आप किसी को भी ले सकते हो मैं इसी को ले रहा हूं second group यहां पे change नहीं हो रहा A और B का value means A dash sorry 0 के फ़र्म में है तो A और B then one change नहीं हो रहा मतलब first value change नहीं हो रहा C का value नहीं हो रहा one means C dash A और B और C dash A और B और C dash यह dot के फ़र्म में है by mistake नहीं हां पे और symbol आ गया है यह end के फ़र्म में है क्योंकि यह किस तरह का equation है product of some वाले expressions है next group is this is the next group group 3 यहां पे change क्या नहीं हो रहा B का value चाहिज नहीं हो रहा 0 है मतलब B और C और D का value भी चाहिज नहीं हो रहा C का value क्या है 0 means C D का value है 1 means D dash B और C और D dash B और C और D dash यह सब end में है किस form में है यह expression जो आया यह expression किस form में है यह expression है product of some के form में है this is the minimization boolean expression तो original expression क्या था कितना लिंदी था अभी इसका minimization form में आ गया यह तो पता चला कि कैसे हम product of some वाले boolean expression को के map यूज करके minimize कर सकते हैं यहाँ पे आपको एक question प्रोवाइड किया गया है जिस question में आपको एक boolean expression प्रोवाइड किया गया है इस boolean expression को आपको minimize करना है by using kmap तो आज हमने practice किया कि कैसे हम product of some वाले boolean expression को minimize कर सकते हैं kmap use करके next class में हम discuss करेंगे ऐसे और कुछ topics के बारे में आज के लिए इतना ही thank you